हरे कृष्णा। तो प्रश्न ऐसे है कि कि शेयर मार्केट या ट्रेडिंग या stocks जो है हमको करना कि नहीं करना चाहिए। तो किसी ने पूछा, क्योंकि शायद उनको पता है कि जो भक्ति मार्ग में है, जो भक्ति कर रहे हैं, तो ज़्यादातर ये सब चीज़ घुसना नहीं चाहिए। तो उन्हें पूछने लगे कि क्यों नहीं करना चाहिए। सो, कुछ ऑडियो पहले हम चार नियम के बारे में जो इस्कॉन में सभी भक्त को जो पालन करते हैं, जो श्रीमद् भागवतम का पहले स्कंद सत्रहवा अध्याय अड़तीसवा श्लोक है, द्यूतम पानम स्त्रिया सूना, चार चीज़ जो है हम दूर रखना चाहिए। द्यूतम मतलब जो गैम्बलिंग है, जो लोग जुगार खेल रहे हैं। सो, ये चीज़, ये एक चीज़ है जो चार नियम से जो हमको दूर करना, क्योंकि जुगार खेलने से हमारा सत्यता, हमारा ऑनेस्टी, ट्रूथफुलनेस वो भंग हो जाते हैं और साथ ही साथ हमारा चिंता, एनजाइटी, टेंशन वो बढ़ जाते हैं। क्योंकि हम देखेंगे कि खुद का फाइनेंस, खुद का वेल्थ, पैसा को इम्प्रूव करने के लिए, खुद का आर्थिक परिस्थिति को इम्प्रूव करने के लिए हम लोग आ, सोच रहे कि चलो चलो फास्ट मनी करेंगे। आ, ये जितना भी एंटरप्राइजेस हैं शेयर मार्केट का, ट्रेडिंग का, stocks का, उसका अल्टीमेट लक्ष्य क्या है? कम मेहनत और ज़्यादा पैसा। तो ऐसा सोच ले कि कुछ शॉर्टकट मिलेगा, तो लोग शॉर्टकट के साथ साथ में उसको बहुत चिंता है, बहुत एनजाइटी है। और हमने बहुत देखा कि काफ़ी लोग जो पैसा डाल डाल के पैसा खो गया, वेस्ट हो गया, सुसाइड किया, पैसा लोन ले रहे कि दूसरे को, फिर अनेक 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 समस्या है। लेकिन वास्तव में एक्चुअली जीने के लिए हमको ज़्यादा कुछ नहीं चाहिए, बेसिक से ही भी जी सकते हैं। थोड़ा सा खाने के लिए, थोड़ा सा पहनने के लिए, थोड़ा सा रहने के लिए, ये काफ़ी है। लेकिन इच्छा जो है, जो अगणित इच्छा जो है, जो अमर्यादित इच्छा जो है, जो असीमित, तो इसके कारण हम सोच रहे कि अनेक अनेक एंटरप्राइजेस में घुसना चाहिए पैसा के लिए, पैसा के लिए, पैसा के लिए। और वास्तव में जितने भी लोग जितना भी पैसा प्राप्त हुए वो कभी आनंद या सुखी या समाधानी नहीं मिलेगा। सो शेयर मार्केट ऐसा क्यों नहीं करना चाहिए? क्योंकि इसके साथ ही साथ बहुत सारे दुर्गुण हैं, जैसे चिंता बढ़ जाते हैं, जैसे एनजाइटी बढ़ जाते हैं, टाइम वेस्ट हो जाते हैं, रिलेशनशिप ख़राब हो जाते हैं। और वास्तव में हम देखेंगे ये एक्चुअली एक मेहनत से ही पैसा नहीं कमाते, क्योंकि सोचो सौ लोग हैं और सौ लोग में पैसा इन्वेस्ट किया, उसमें से एक जन का उसका लाभ मिला, मतलब वो पैसा जो एक्स्ट्रा पैसा, समझो मैं सब लोग सौ रुपये डाला, सौ लोग का सौ रुपये डाला और मैंने पाँच हज़ार रुपये मिला, मतलब मैं सौ रुपये डाला और पाँच हज़ार रुपये मिला, तो चार हज़ार नौ सौ मेरा पैसा नहीं है, किसका पैसा है?
तो वो दूसरा 99 पीपल का पैसा है। हम सौ लोग ना, दूसरा बाकी लोग का पैसा वही पैसा है। मतलब मैं जो ले रहा हूँ, मैं जो खा रहा हूँ, एक्चुअली बाकी लोग का इन्वेस्टमेंट का पैसा, मतलब ये लोग खो गया इसलिए मैं जीत गया। तो मतलब जैसे वो लोग हार गया तो उसका साथ ही साथ उसका दुख जो है, उसका श्राप जो है, उसका जो भी चीज़ जो है वो भी हमें, मुझे भोगना पड़ेगा। हम्म, मुझे भी ये वो सफ़र करना पड़ेगा। तो ये एक्चुअली एक प्रकार से नॉट गुड मनी है, नॉट क्लीन मनी, अच्छा इनकम नहीं। इससे अच्छा साधारण कोई तो जॉब ईमानदारी प्रामाणिक से कुछ तो जॉब करो, पैसा कमाओ। कम भी है तो इच्छा कम रखो। अगर पैसा कम है तो फिर उसके हिसाब से जियो। हाँ, मैंने काफ़ी फैमिलीज़ देखा है। एक फैमिली है यहाँ पे, उन्होंने कहने लगे कि हम बहुत गरीब हैं, बहुत गरीब हैं, लेकिन मैंने देखा घर वाले सभी लोग, बहन भाई सब लोग के पास स्मार्टफोन है और टीवी चलते रहते, सैटेलाइट टीवी है और चलते रहते ए, फ्रिज है, रेफ्रिजरेटर है। मतलब घर बोलते गरीब है, पैसा ज़्यादा नहीं है, तो क्या ज़रूरी है टीवी, क्या ज़रूरी है फ्रिज? तो ये सोचने का चीज़ है, है ना। तो जीवन सिंपल रहो। सिंपल कैसे करेंगे? अगर हमारा हृदय शुद्ध हो जाते तो। तो इसलिए भक्ति में हम हरे कृष्ण महामंत्र जप करते, खास करके हम शास्त्र पढ़ना चाहिए। शास्त्र में बहुत सारे वर्णन आता है कि पैसा का या वेल्थ का या ज़्यादा पैसा एकत्र करने का या बहुत मेहनत से प्रयास करके पैसा को एकत्र करने का इसका दुर्गुण का है। व्हाट इज़ द दोष, हाँ, फॉल्ट क्या है? ज़्यादा पैसा रहेगा तो। ऐसा नहीं कहते कि पैसा ज़रूरी नहीं, पैसा ज़रूरी है, लेकिन जो चीज़ अपने आप आसानी से आते हैं वो हम स्वीकार करते, लेकिन मेहनत करके, जिम्नास्टिक्स करके, घूम फिर के, छलान मार के पैसा के लिए वो आधा जीवन चला जाएगा, है ना। तो इसका रिलेशन में ज़रूर आप एक श्लोक देख लीजिए श्रीमद् भागवतम में, पहले स्कंद पांचवा अध्याय अठारहवा श्लोक। Must see this verse one five eighteen. इसमें कहते हैं कि सोचो मत कि मेहनत करने से ही आप कुछ प्राप्त करना, सारे चीज़ जो है हमारा सुख या दुख ये प्री डेस्टिन्ड हो गया। ऐसा सोचो मैं कि ज़्यादा मेहनत करेंगे तो ज़्यादा सुख मिलेगा, कुछ कुछ में उसका तकदीर में लिखा है आपको नहीं मिलने वाले। तो हम सोचेंगे चलो मैं भी स्टॉक करूँगा, मैं भी दस जॉब करूँगा, मैं भी बारह घंटा चौदह घंटा काम करेंगे, शायद मेरे को पैसा मिलेगा। नहीं, जो चीज़ लिखा है तकदीर में है वही आने वाले हैं। तो ये श्लोक कहते हैं वन फाइव एटीन श्रीमद् भागवतम में, तस्यैव हेतो प्रयतेत कोविदो न लभ्यते तामुपार्यदा। तो ये नारद मुनि एडवाइस करते कि आप प्रयास करो, प्रयतेत कोविदो, अगर आप कोविद है मतलब आप होशियार हैं, जो होशियार व्यक्ति है वो प्रयास कर रहे हैं किस चीज़ के लिए, न लभ्यते यद भ्रमताम उपार्यदा, ऊपर और नीचे से आप भ्रमण करते इस पूरा दुनिया में जो चीज़ मुश्किल से मिलने वाले उसी चीज़ को प्रयास करो। मतलब try your best for the impossible. आसान से जो चीज़ मिलते उसके ऊपर दुर्लक्ष्य करो, लेकिन जो चीज़ इम्पॉसिबल मिलने के लिए, वाह, इंग्लिश में कहावत है हंट फॉर द राइनोसरस, हाँ, गेंडा जो है उसके ऊपर हंट करो, जो आसान से नहीं मिलते हैं, बहुत मुश्किल है उसको हंट करने का, शिकार करने का। तो ऐसा कहते हैं हंट फॉर द राइनोसरस. तो नारद मुनि कहते हैं तस्यैव हेतुः प्रयतेत कोविदो, प्रयास करो, होशियार है तो आप प्रयास करो, जो चीज़ न लभ्यते, आसान से नहीं मिल रहे, भ्रमताम उपार्यता, भ्रमण करते ऊपर नीचे त्रैलोक भी आसान से नहीं मिलते। क्यों? तल्लभ्यते दुःखवत अन्यथा सुखम, दुख और सुख जो है ये आसान ही आते हैं, इस चीज के पीछे मत भागो। काले न सर्वत्र गभीर रंहसा, काल के अनुसार ये चीज आते हैं, ये चीज जाते हैं। कोई दुख के पीछे नहीं भागते, फिर भी दुख आते हैं। सिमिलरली सुख के पीछे भागने का जरूरी नहीं, वो अपने आप आएगा। हम दुख के पीछे नहीं भाग रहे लेकिन दुख आएगा, बराबर ना। हम सफरिंग के पीछे नहीं जाते लेकिन सफरिंग अपने आप आएगा, हमको नहीं चाहते फिर भी आते हैं। तो वैसे सुख भी है, सुख के पीछे भागने का जरूरी नहीं, सुख अपने आप आएगा, हमारा कोटा है तो। लेकिन किस चीज़ के ऊपर हमको भागना? जो चीज़ ये त्रिलोका में आसान से नहीं मिल रहे, क्या है वो? भक्ति। जन्मा जन्मांतर हम सुख और दुख भोगते रहते हैं लेकिन भक्ति नहीं मिल रहे। इस चीज़ के ऊपर प्रयास करो, इस चीज़ के ऊपर फोकस करो। तो इस तरह से हम देखेंगे, अगर हम ये करेंगे तो खुशी, आनंदान, आनंदी और समाधानी मिल जाएगा। तो ज़रूर ये श्लोक जो रेफरेंस दिया प्लीज़ देख लीजिए, पढ़ लीजिए। श्रील प्रभुपाद का तात्पर्य में बहुत सुंदर है कि इसमें एक फालतू अंडरस्टैंडिंग है कि मैं मेहनत से ही सब कुछ मिलेगा। नहीं, सबका कर्म के अनुसार, प्रारब्ध कर्म के अनुसार सभी लोग का कोटा है। इस जन्म में इस शरीर के साथ कितने सुख आएगा, कितने दुख आएगा, वो आएगा ही आएगा। तो इसके ऊपर ज़्यादा टेंशन मत लीजिए। हम देखें कि कुछ कुछ लोग बिना कार्य कुछ किया ही नहीं, उसको गाड़ी मिला, पैसा मिला, आनंद मिला, शांति मिला, समृद्धि मिला, संपत्ति मिला, कैसे? कुछ किया ही नहीं। और कुछ कुछ लोग गधे के जैसे काम कर रहे, फिर भी कुछ नहीं मिल रहा है। सो ये श्लोक बता रहे कि सब अपना अपना कोटा है भाई, चिंता मत कीजिए। ये शरीर के साथ उसका पूरा सिस्टम, ब्लूप्रिंट सब सेट हो गया, लेकिन हम प्रयास करो, जो चीज़ आसान से नहीं मिल रही है त्रिलोक में, क्या है वो? भक्ति। हरे कृष्णा।